जय भीम, जय भारत। पूरे देश को मैं सैल्यूट करता हूँ कि आज कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, इस महामारी से लड़ने के लिए पूरा देश एकजुट है और तमाम तरह की समस्याएँ झेल रहा है। बहुत मुश्किल का दौर है, बहुत बड़ी महामारी जिसको फैलने से हम रोकने की कोशिश कर रहे हैं। सरकार के तमाम फैसलों का हम लगातार समर्थन कर रहे हैं, साथ दे रहे हैं सरकार का कि सरकार कोई भी आदेश देगी तो हमें स्वीकार्य होगा। ऐसे समय में जो ये मुश्किल का दौर है, वहाँ दिहाड़ी मजदूर, रिक्शा चालक, ऑटो चालक, यहाँ तक कि जो कैजुअल वर्कर्स हैं, जो बाहर दूर दराज के क्षेत्रों में अपने घर को, अपने परिवार को छोड़कर काम कर रहे थे, ये उनके लिए एक बहुत मुश्किल का दौर है। और पूरे देश ने आज उनके लिए पूरी मदद के लिए कोशिशें की हुई हैं और कर भी रहे हैं। जहाँ तक हम बात करें प्रशासन की और सरकार की, तो सरकार सिर्फ घोषणाएँ करने तक ही सीमित रह गई है और अमली जामा पहचाना पहनाना उन घोषणाओं को वो लोकल प्रशासन का काम है और यही लोकल प्रशासन जो है वो फेल होता नजर आता है। हालात बद से बदतर होते चले जा रहे हैं। देश देश के हालात जो है वो आर्थिक मंदी की तरफ निकलते जा रहे हैं, यानी कि भूख से भी तड़प तड़प कर मरने के लिए देश का नागरिक मजबूर हो गया है। ये एक देश के लिए एक स्वास्थ्य इमरजेंसी जो देश में लगी है, वहाँ हम सबकी एकजुटता, लॉकडाउन का पालन करना, कर्फ्यू का पालन करना और अपने आप को स्वच्छ रखना, अपने आप को स्वस्थ रखना, ये हमारी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अपने परिवार के लिए भी और अपने देश रूपी, अपने समाज रूपी परिवार के लिए भी। लेकिन इस बीच जो जिस तरह की घटनाएँ सामने आ रही हैं कि बहुत भारी से भारी संख्या में पूरा दल बल जो बाहर के रहने वाले लोग हैं और जो दूसरे इलाकों में जा करके काम धंधा करते हैं, काम धंधा करते हैं, मेहनत करते हैं, अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं, अपने परिवार से कहीं दूर वो अपनी जीविका चला रहे हैं, लेकिन आज उनके रोजगार पर चोट लगी है, आज उनके पेट पर चोट लगी है, एक बहुत बड़ी चोट लगी है। सरकार भी यहाँ बहुत बड़ी बड़ी अपनी मजबूरियाँ दिखा देगी, लेकिन उनकी सेवा के लिए, उनकी सहायता के लिए तमाम भीम सैनिक तत्पर हैं। मैं सैल्यूट करता हूं उन सभी भीम सैनिकों को और तमाम एनजीओ, स्वयंसेवी संस्थाएँ, तमाम सामाजिक संगठन या कोई पॉलिटिकल लीडर है वो भी, या कोई इंडिविजुअल साथी है वो भी, या कोई भी परिवार है वो भी जो मदद कर रहे हैं, मैं उनको दिल से सैल्यूट करता हूं। और हमारे भी बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो उनके मदद कर रहे हैं। मदद करने का ये मतलब नहीं आप किसी के ऊपर एहसान कर रहे हैं, लेकिन मदद करने का ये मतलब है इंसानियत के नाते आप सभी को उनकी हेल्प करनी होगी। जो जिम्मेदारी, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रशासन की है, सरकार की है, वो यहाँ ये फेल होते नजर आ रहे हैं। लेकिन काफ़ी हद तक स्थिति को संभालने के लिए हमारे देश के तमाम राज्यों में जो आम जन ने, आम नागरिकों ने, स्वयंसेवी संस्थाओं ने, समाज सेवियों ने जो हेल्प की है और जो एक मदद का हाथ आगे बढ़ाया है, वो बहुत काबिल तारीफ है। लेकिन उतने भर से बात नहीं बनेगी, क्योंकि सबसे ज्यादा प्रभावित जो इस लॉकडाउन से हुआ है, इस महामारी से हुआ है, मैं नाम लेना चाहूंगा उस वर्ग का, वो दिहाड़ी मजदूर है, वो गरीब है, वो किसान है, वो तमाम वो मीडियम क्लास फैमिली है जो घरों में कैद है, लेकिन जो रोड पर भटक रहे हैं, जिनके सिर पर छत नहीं है, घर नहीं है जिनका, और खाने को उनके पास में दाना नहीं है, पीने को पानी नहीं है। ऐसी ऐसी वीडियो सामने आती है कि मजबूर लोगों पर भी पुलिस वाले लाठीचार्ज कर रहे हैं, यानी कि वो अपने मन की पूरी कर रहे हैं, भड़ास निकाल रहे हैं। ऐसे लोग जन्मजात, जो ऐसे पुलिस वाले होते हैं, वो जन्मजात इस आदत से मजबूर होते हैं। लेकिन बहुत हद तक ऐसी तस्वीरें भी सामने आती हैं जहां पर पुलिस लोगों की मदद करती हुई नजर आती है। ऐसे पुलिस वालों को मैं दिल से सैल्यूट करता हूं, क्योंकि इस पूरी जंग, ये एक जंग छिड़ गई है, ये ऐतिहासिक मंजर है जो इतिहास में लिखा जाएगा और आप सभी की मेहनत भी इतिहास में लिखी जाएगी। आप क्या कर रहे हैं, कहां हैं, बच्चों में गुल्ली डंडा खेल रहे हैं, कंचे खेल रहे हैं, या अपने बच्चों में आप जो है तोता उड़ मैना उड़ खेल रहे हैं, या फिर अपनी बीवी बच्चों के साथ, माता पिता के साथ व्यस्त हैं, ये मैं नहीं जानता। लेकिन आपकी एक कोशिश सोशल मीडिया से भी जो आप करेंगे उन गरीबों की सहायता के लिए, वो कोशिश भी काफी होगी। कोशिश भर इतनी करनी है कि सरकार के सामने आवाज उठानी है कि हाँ, गरीब भी इस देश का निवासी है, वो बाहरी नहीं है। ये आवाज उठानी है। जिस दिन ये आप आवाज उठाना सीख जाएंगे ना, उस दिन ये सरकार और ये प्रशासन भी पूरे रास्ते पर आ जाएगा और उन गरीबों की हेल्प होगी जो आंखें फाड़ कर तमन्ना तो करते हैं लेकिन कुछ बोल नहीं पाते, जो सुबक जाते हैं, जो सिसक जाते हैं, एक कोने में दुबक जाते हैं कि बाहर निकलेंगे तो प्रशासन लाठी मारेगा, पुलिस लाठी मारेगी, वो भूखे तड़पते रहते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हमें पिछले तीन दिनों में मिले जो हमें देखते ही और हमारी टीम को देखते ही रो पड़े। ये मंजर को मैं कैमरे में कैद करना मैंने उचित नहीं समझा, क्योंकि अगर मैं इस मंजर को कैमरे में कैद करता ना, तो कहीं ना कहीं ये झलकता कि हाँ, गरीब की आह जो होती है ना, अगर मैं उसको दुनिया के सामने दिखाऊं तो उसमें मेरी खुद की जो इंसानियत है ना, वो बुरा मान जाएगी। और मैं नहीं चाहता कि मेरी इंसानियत बुरा माने, आपकी खुद की इंसानियत बुरा माने। मैंने ये मंजर कैमरे में नहीं दिखाया, लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग ऐसे जो हमारी टीम को देखते ही, हमें देखते ही बिलख पड़े, रो पड़े और मदद की अपील लगाए हुए थे, जिन्होंने चार चार दिन से खाना नहीं खाया था। ऐसे लोग थे। मैं अपील करता हूं पूरे देशवासियों से, समस्त देशवासियों से कि अपना मदद का हाथ आगे बढ़ाएं। आप जहां भी है, जिस भी क्षेत्र में, सुरक्षा उपकरणों के साथ आप निकले घरों से बाहर, निकलना होगा आपको घरों से बाहर पूरे सुरक्षा उपकरणों के साथ में। यदि कोई पुलिस वाला आपको रोकता है ना, तो आप उनको बताइए कि आप उन गरीबों की मदद करने जा रहे हैं जो झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं या जो दूर दराज के क्षेत्रों में काम कर रहे थे और हाईवे पर रोड पर चलने के लिए मजबूर है, अपने बीवी बच्चों के साथ, अपने माता पिता के साथ चलने को मजबूर है। और जो साथी ये भी नहीं कर सकते ना, वो घर में अपने माता पिता की सेवा करें, क्योंकि माता पिता की सेवा भी बहुत बड़ा धर्म होता है, इंसानियत भी बहुत बड़ा धर्म होता है। बच्चों के साथ गुल्ली डंडा या कंचे खेलने के बजाय या कैरम बोर्ड खेलने के बजाय या फिर गप्पे लड़ाने के बजाय या टाइम पास करने के बजाय या हंसी मजाक की वीडियो बनाने के बजाय आप अपने माता पिता की सेवा करें, अपने बच्चों को अच्छी आदतें सिखाएं, अपने बच्चों को काबिल बनाएं। यानी कि मैं ये नहीं कहता सिर्फ पर्सनली आप स्वार्थ अपनाएं और अपने बच्चों को पढ़ाई में मजबूत करने के लिए ही आप उसको शिक्षा दें। मैं ये कहूंगा देश सेवा की भी शिक्षा अपने बच्चों को आप दें, ये बहुत जरूरी होगा। ये मेरे एक बहुत मार्मिक मैसेज है इस देश के लिए। अगर आपको लगे ना कि आपके भैया जी NAWAB SATPAL TANWAR वो ठीक बोल रहे हैं, तो ये बात जो है ना अगर देश के हर व्यक्ति तक ना पहुंचे तो मैं मानूंगा कि मेरी कौशल, कोशिश जो है ना वो असफल हो गई है, मेरी कोशिश सफल नहीं हुई है। आज पूरा दिन हो गया, हम लोग पूरा दिन फील्ड में थे, हमने हाईवे पर बहुत सारे लोग देखे, प्रशासन की बसों का हमने इंतजाम कराया उनको अपने उनके मुकाम तक पहुंचाने के लिए। यहाँ तक कि हद की बात है, आप ये देख लीजिए कि दिल्ली से झांसी कितना दूर है, दिल्ली से मथुरा कितना दूर है, गुड़गांव से मथुरा और गुड़गांव से ग्वालियर कितना दूर है, आप देख लीजिए। ऐसे ऐसे लोग फंसे हुए हैं, मैं बता नहीं सकता आपको। ये जो मंजर है ना वास्तव में देश के लिए एक बहुत पीड़ादायक है, लेकिन लड़ रहे हैं। क्यों लड़ रहे हैं? क्योंकि हमें इस बीमारी पर पार हम लड़ रहे हैं। रोना आता है देख करके कि आज गरीब व्यक्ति उसकी आवाज सुनने को कोई नहीं, और सरकार विदेश से जो है, जो अमीर लोग हैं ना, उनको विमान के जरिए स्पेशल रेस्क्यू कर रही है, उनको वहां से ले करके आ रही है। ये मेरे लिए एक बहुत दर्दनाक है और ये मेरा एक इतना बड़ा एक्सपीरियंस है जो मैं आपको बयान नहीं कर सकता। मैं फील्ड में हूं, मैं लोगों के बीच हूं, पूरे सुरक्षा व्यवस्था के साथ मैं लोगों के बीच हूं, पूरी मास्क की व्यवस्था, सैनिटाइजर की व्यवस्था और हाथों में ग्लव्स की व्यवस्था के साथ में मैं लोगों के बीच हूं। यहाँ गुड़गांव का मैं निवासी हूं, गुड़गांव में मैं संभाल सकता हूं, गुड़गांव मेरी वर्किंग है, गुड़गांव मेरी जमीन है, गुड़गांव मेरी धरती है। लेकिन जो हमारे तमाम भीम सैनिक हैं ना, अखिल भारतीय Bhim Sena से जुड़े हुए हैं या कोई इंडिविजुअल भीम सैनिक है, वो सारे साथी और तमाम देश के, मैं स्पेशल भीम सैनिक की बात नहीं करूंगा, देश के उस हर बासिंदे की बात करूंगा मैं, जो अपने लेवल पर, अपने स्तर पर उन तक बिस्किट, बनाना, केला, फ्रूट्स, सब्जियां, दाल, चावल, खाना, रोटियां, चावल पहुंचाने के लिए कोशिश कर रहा है। वो देश का हर व्यक्ति आज मेरे लिए जो है एक प्रेरणा स्रोत है। देश का हर व्यक्ति आज दिलो जान लगाए हुए ऐसे लोगों की सेवा के लिए।
मैं अपने देश की जो स्तंभ मैंने बताए सबसे बड़े, कि देश के स्तंभ जो है ना आज इस कोरोना नामक महामारी से लड़ने के लिए, वो तीन मुख्य स्तंभ मैंने बताए हैं इसमें। मेरी पिछली वीडियो में भी आप सुन सकते हैं। एक नंबर एक डॉक्टर है, नंबर दो पुलिस है, नंबर तीन सफाई कर्मचारी है। ये तीन स्तंभ है। पुलिस रोड पर अपने स्वास्थ्य की परवाह किए बिना, अपने शरीर की परवाह किए बिना, अपने बीवी बच्चों की, अपने परिवार की परवाह किए बिना देश की सेवा कर रही है। तनख्वाह तो सभी सभी को मिलती है, लेकिन पुलिस ही आखिर क्यों? डॉक्टर्स जो हैं अपने परिवार को छोड़ करके उन मरीजों की देखभाल कर रहे हैं जो उनके पास में रोजाना आ रहे हैं, आते हैं, चाहे वो कोरोना नामक महामारी का इलाज कर रहे हो, चाहे वो किसी भी रोग का इलाज कर रहे हो, वो आज देश की सेवा में तत्पर हैं। सफाई कर्मचारी अपने तमाम परिवार को भी ताक पे रख के, अपने परि-, तमाम परिवार के भविष्य को, उनके स्वास्थ्य को, सबको दाव पर लगा करके आज मैदान में उतरा हुआ किसके लिए? इस देश की सेवा के लिए। ये तीन महान स्तंभ है। और जो चौथा स्तंभ है ना, वो चौथा स्तंभ जो है वो देश का आम नागरिक है, वो आप हैं। जो चौथा स्तंभ हम कहते हैं ना, देश के लोकतंत्र के तीन स्तंभ हैं, न्यायपालिका, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका। ऐसे ही तीन स्तंभ मैंने आपको बता दिए इस कोरोना नामक महामारी से लड़ने के लिए। और जो चौथा स्तंभ है वो देश की जनता है। देश के वो तमाम मेडिकल स्टोर के संचालक हैं जो सेवा कर रहे हैं, जो राशन सप्लाई कर रहे हैं वो हैं, वो सप्लायर्स हैं, जो खाना सप्लाई कर रहे हैं वो सप्लायर्स हैं, जो बैंक्स के कर्मचारी हैं, बैंक भी ओपन है, पेट्रोल पंप है, सीएनजी गैस एजेंसियां हैं वो ओपन है, एलपीजी गैस एजेंसियां हैं वो ओपन है। वो चौथा स्तंभ है इस देश के इस कोरोना नामक महामारी से लड़ने के लिए। इस देश में जो जंग छिड़ी हुई है ना, इस जंग के महान वो सिपाही हैं जिसको जितना हम सैल्यूट करें उतना कम होगा। लेकिन आज आपकी एक कोशिश, खुद की सुरक्षा, खुद के परिवार की सुरक्षा, आप ये एक इतिहास रच सकती है, क्योंकि ये जो ऐतिहासिक मंजर, ऐतिहासिक लड़ाई आप लड़ रहे हैं ना, ये बहुत मार्मिक है, ये चैलेंजिंग है। कल्पना नहीं की जा सकती थी कि ऐसा भी पूरे वर्ल्ड में हो सकता है। इटली के हालात, चाइना के हालात आप देख सकते हैं क्या है आज। मैं वास्तव में बहुत शॉक्ड हूं कि पहले गवर्नमेंट ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया, लेकिन आज भी देर आए दुरुस्त आए, कम से कम आए तो। लगातार मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूं कि प्रधानमंत्री तक और भारत सरकार तक ये आवाज पहुंचाई जाए, लेकिन सिर्फ मैं ही काफी नहीं, क्योंकि हर क्षेत्रों में मैं ध्यान रखने के लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि मैं फील्ड में भी रहूं और हर क्षेत्र पर सोशल मीडिया से या फिर न्यूज़ चैनलों से मैं ध्यान रखूं।
वो ज़िम्मेदारी जो है ना, वो आपको भी निभानी पड़ेगी। और मेरे कहने से नहीं, खुद से, अपने बच्चों की तरफ़ देख के, अपने परिवार की तरफ़, अपने माता पिता की तरफ़, अपने बीवी बच्चों की तरफ़, अपने भाई बहनों की तरफ़ देख करके कि जैसे आपके भाई बहन है ना, जैसे आपके माता पिता हैं, जैसे आपके बीवी बच्चे, ऐसा पूरा देश है, उनके भी कोई है। इसलिए आपको अपनी भी सुरक्षा करनी है, अपने परिवार की सुरक्षा करनी है और देश की सुरक्षा के लिए भी आपको तत्पर रहना है। और जो आवाज़, जो लोग फंसे हुए हैं ना जगह जगह, वो आवाज़ भी उठानी है। और जो मेरे पास काफ़ी मैसेज ऐसे भी आए कि भाई साहब हम यहाँ फंसे हुए हैं, मुझे पर्सनली कॉल भी आई, हमने हेल्प भी करने की कोशिश की है, काफ़ी लोगों की हेल्प भी हुई है। लेकिन मैं एक संदेश देना चाहूँगा उन लोगों के लिए जो ये मैसेज भी करते हैं और अपने आप को ये मानते कि फंसे हुए हैं। अगर आपके पास रहने के लिए कोई भी किराए का कमरा है, अगर आप कहीं ना कहीं रह रहे हैं जो चार दिन से आप रुके हुए हैं, तो आप घर भागने की कोशिश ना करें बीच में। कुछ समय के लिए प्रेम मोह को आप त्याग दीजिए, क्योंकि ऐसे और लोग बहुत हैं जो लोग समय की मार झेल रहे हैं, इस वायरस की मार मार झेल रहे हैं और सरकार ने भी बहुत गलतियाँ की हैं, इन गलतियों की मार वो झेल रहे हैं। उनको मौका मिलना चाहिए। हमारी कोशिश हर जगह रही है कि लोगों को घर पहुँचाया जाए। काफ़ी हद तक हम कामयाब भी हुए हैं। इस बारे में हमारी सरकार से बातचीत भी चल रही है कि हम इस समस्या का समाधान निकालें। बहुत अपर लेवल पर हमारी बातचीत इस बारे में जारी है। पूरे अच्छे लेवल पर हमारी टीमें और हम लोग काम कर रहे हैं, लेकिन इतने भर से काफ़ी नहीं होगा। मैं अकेला सब कुछ नहीं हूँ, आप भी बहुत कुछ हैं। आप देश के किसी भी कोने में अगर आप बैठे हैं ना, तो आप भी बहुत कुछ हैं।